भाई जितना बड़ा फ़ायदा दिखता है ना इन सब में रिस्क भी उतना ही होता है। अब मेरी तरह रिस्क से इश्क है तो कूद पड़ो।
रिस्क है तो इश्क है। ये बात को सुन के काफी सारे लोग कहीं पे भी रिस्क लेना चालू कर देते हैं trading में, ये सोचते हुए कि एक अच्छा पैसा बन जाएगा। अगर हम रिस्क नहीं लेंगे तो हमारा पैसा किस तरह से बनेगा। एक्चुअल में जो स्मार्ट ट्रेडर्स होते हैं, स्मार्ट मनी होता है, वो वहां पे कैलकुलेटेड रिस्क लेने पे ज्यादा फोकस रहता है। एज कंपेयर टू कहीं पे भी रिस्क लेने से अच्छा होता है हमारे लिए कैलकुलेटेड रिस्क लेना। यानी कि risk management के अकॉर्डिंग अगर हर चीज हमारी पहले से डिफाइन रहेगी, हर चीज का कैलकुलेशन हमारे पास रेडी रहेगा, तब कहीं ना कहीं पे हम एक कैलकुलेटेड रिस्क ले रहे हैं। क्योंकि ऐसे तो हम कहीं पे भी बाय करें या फिर सेल करें, रिस्क तो उसमें इन्वॉल्व रहेगा ही, साथ ही हमारे चांसेस भी 50-50 ही रहेंगे। सो सिंपली अपने विनिंग प्रोबेबिलिटी को इंप्रूव करने के लिए एंड अपने प्रॉपर रिस्क को कैलकुलेट करने के लिए, मैनेज रखने के लिए risk management को trading में यूज किया जाता है। अगर बिना risk management के एंड बिना कैलकुलेटेड रिस्क के हम trading कर रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं पे गैम्बलिंग का पार्ट हो जाता है। स्वागत है आपका एक और पावर पैक लर्निंग वीडियो में, जिसमें हम ये समझेंगे कि risk management क्या होता है, किस टाइप के ट्रेडर को किस टाइप का risk management फॉलो करना चाहिए, स्पेशली जिनकी छोटी capital है उनको किस टाइप का risk management फॉलो करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। risk management के रिलेटेड प्रॉपर टेक्निकल कैलकुलेशंस के साथ साथ साइकोलॉजिकली हमें किस तरह से अपना रिस्क मैनेज करते हुए चलना होता है, उस बारे में कंप्लीट वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि risk management एक ऐसा टॉपिक है जिसके बिना trading हमारी हो ही नहीं सकती। किसी भी टाइप से हम trading कर लें, risk management की हमें जरूरत पड़ने ही वाली है। सो ध्यान से देखें पूरी वीडियो को, काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए सीधा शुरू करते हैं। सबसे पहले तो इस बात को अपने माइंड से हटा दें कि Stop Loss लगाना या Stop Loss लेना होता है risk management. ऐसा नहीं है। Risk management काफी बड़ा टॉपिक है, उसका एक छोटा सा हिस्सा होता है, छोटा सा पार्ट होता है Stop Loss को फॉलो करना। जैसा कि Stop Loss के ऊपर बात छिड़ी है तो सबसे पहले Stop Loss वाले पॉइंट को ही कवर कर लेते हैं, जो कि risk management का एक पार्ट है। आपके सामने यहाँ पे एक कमेंट पेश है, एक पर्सन का मेरे पास कमेंट आया था रिसेंटली। उनका ये कहना था कि वो यहाँ पे लॉस में बने हुए हैं, जहां पे 70% capital का उनको लॉस देखने को मिल रहा है, यानी 70% capital उनकी ड्रॉ डाउन चल रही है। अब इतना ज्यादा ड्रॉ डाउन हो जाने के बाद वो पूछ रहे थे यहाँ पे मुझे क्या करना चाहिए। अब आप खुद बताएं, आप इस पोजीशन में होते तो आप क्या करते? मोस्टली लोगों का आंसर यही आएगा कि अब क्या करना है, यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते, अब तो प्रॉपर या तो पूरा हीरो जीरो कर दो, जिसमें मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे जीरो होने के ही चांसेस रहेंगे। सबसे पहले इस टेबल को ध्यान से देखना, इससे आपको पता चलेगा कि एक Stop Loss फॉलो करने की क्या इंपॉर्टेंस होती है। जैसा आप यहां पे देख सकते हैं 70% उन पर्सन का capital ड्रॉ डाउन हो चुका था, तो 70% से उनको वापस से पूरा कॉस्ट पे आने के लिए, प्रॉफिट नहीं सिर्फ वापस से कॉस्ट टू कॉस्ट आने के लिए वहां से 233% का वहां पे रिकवरी चाहिए, उसके बाद उनका प्रॉफिट चलना चालू होगा।
ये ऐसी टेबल है जो कि या तो मैक्सिमम ट्रेडर्स को पता नहीं है या फिर पता होने के बाद भी वो कहीं ना कहीं पे इग्नोर करते हैं। सेकेंड पॉइंट, इस टेबल को देखने के बाद आपको ये क्लियर हो गया होगा कि जितना हम छोटा Stop Loss परसेंटेज रखेंगे, फॉर एग्जांपल 10-20% पे ही अगर हम कट डाउन कर देते हैं तो उससे हमारा रिकवरी परसेंटेज का गैप भी कम रहता है, जो कि हमें रिकवर करने में उतना परेशानी नहीं देगा। पर अगर लॉस को हम सही टाइम पे कट डाउन नहीं कर रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, तो उसकी रिकवरी भी फिर उतनी ही ज्यादा इंपॉसिबल होती जाएगी या उतनी ही ज्यादा टफ होती हुई जाएगी। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट साइकोलॉजी क्या रहती है, पहले हम सब यही सोचते हैं कि छोटा सा Stop Loss लेंगे, पर जब वाकई में हमें छोटा सा लॉस दिखना चालू होता है तो वहां पे हम कट डाउन करने की जगह होप करने लगते हैं कि क्या पता वापस से रिकवर हो जाए। और मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है, 10 में से कभी एक आध बार, 100 में से कभी एक आध बार रिकवर हो भी जाएगा, पर मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा ही होता है, वो छोटा लॉस वहां से बड़ा लॉस हो जाता है फिर। और बड़ा लॉस हो जाने के बाद, जैसे यहाँ पे इनके केस में 70-80% ड्रॉ डाउन चल रहा था, तो इतना लॉस हो जाने के बाद फिर हम सोचते हैं अब क्या ही रिकवर कर लेंगे हम, 10-20% को बचा के भी अब क्या ही कर लेंगे, और प्रॉपर पूरा हीरो जीरो होने पे हम उसको छोड़ देते हैं, जहां पे भी मोस्टली हमें जीरो ही देखने को मिलता है। वो वहां से पूरा रिकवर होके वापस से हम प्रॉफिट में आ जाएं, ऐसा कभी 100 में से 1-2 बार हो भी जाएगा गलती से, तो वो आगे के लिए हमारी आदत को ही खराब करेगा। इसलिए बेटर यह है कि छोटे में ही हम अपने लॉस को कट डाउन कर दें, जिससे हमारी साइकोलॉजी भी पूरी इंटैक्ट रहे। तो आइडल risk management के अकॉर्डिंग कितना हमारा मैक्सिमम साइड पे Stop Loss रहना चाहिए, उसको हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले दो टाइप के हमारे सामने trading होती है। एक तो होती है डायरेक्ट स्टॉक्स में trading करना, जिसको हम इक्विटी trading या फिर कैश trading भी कह सकते हैं। दूसरी होती है ऑप्शन trading करना। ऑप्शन trading में तो स्ट्रेट फॉरवर्ड हमें 20% का ऑप्शन प्रीमियम पे लॉस रखना चाहिए। इससे ज्यादा का अगर हमारा Stop Loss बन रहा है तो हमें वहां पे उस ट्रेड को अवॉइड कर देना चाहिए स्ट्रेट फॉरवर्ड। जैसे फॉर एग्जांपल दो सौ रुपए का अगर कोई हमारा प्रीमियम है तो उसमें मैक्स टू मैक्स हमारे 40 पॉइंट्स के आसपास Stop Loss रहना चाहिए। इससे आसपास मतलब हल्का फुल्का 45 हो जाए उतना चल जाएगा, 50 हो जाए उतना चल जाएगा, आसपास रहना चाहिए उसके। क्योंकि ऐसा तो है नहीं 20% हमने लॉस सोच लिया तो उतना ही लॉस पे हम कट डाउन कर देंगे, या कट करते करते उतना ही लॉस होगा, थोड़ा बहुत स्लिपेज भी हमें देखने को मिल सकता है। तो 20 से मैक्स टू मैक्स 25% तक हम मान सकते हैं। इससे ज्यादा कहीं ना कहीं हमें दिख रहा है कि इससे ज्यादा हमारा Stop Loss बन सकता है, तो उस ट्रेड को हमें स्ट्रेट फॉरवर्ड अवॉइड कर देना है। वहीं पे जो स्टॉक्स होते हैं, इक्विटी trading होती है, उसमें मेनली चार टाइप की trading हमें देखने को मिलती है। उसमें सबसे पहली trading तो होती है हमारी इंट्राडे, जहां पे सेम डे पे हमें कट डाउन करना है। अब सेम डे पे हमें कट डाउन करना है तो एमआईएस पे लोग बाय करना पसंद करते हैं, जहां पे लिवरेज हमें मिलता है, तो अच्छा खासा लिवरेज मिलता है। तो वहां पे एक हमारा जेन्युइन Stop Loss जो मैक्सिमम साइड पे रहना चाहिए वो 1 से 1.5% का रहना चाहिए। इससे ज्यादा की Stop Loss की इंट्राडे में जरूरत नहीं होती। वहीं पे अगर हम swing trading करते हैं तो swing trading में भी जनरली दो टाइप की trading हमें देखने को मिलती है। एक होती है लॉन्ग swing trading और एक होती है शॉर्ट swing trading.
जो एक आइडल सिचुएशन होती है शॉर्ट स्विंग ट्रेड लेने के लिए, वो जनरली हमें दो दिन से लेकर तीन वीक तक की देखने को मिलती है, क्योंकि दो दिन से कम है तो वो तो वही इंट्राडे हो गया, और तीन वीक से ज्यादा अगर कहीं ना कहीं हम उसको होल्ड कर रहे हैं, यानी बीस पच्चीस दिन से ज्यादा उसको हम होल्ड कर रहे हैं, तो वो फिर कहीं ना कहीं पे लॉन्ग स्विंग ट्रेड में शिफ्ट हो जाती है। लॉन्ग स्विंग ट्रेड जो होती है उसका टाइम होराइजन रहता है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तीन वीक से लेकर के सिक्स मंथ तक के लिए, क्योंकि अगर सिक्स मंथ से ज्यादा हो जाएगी तो फिर कहीं ना कहीं पे वो मेरे लिए पोजिशनल ट्रेड बन जाती है। पोजिशनल ट्रेड जो होती है छह महीने से लेकर पूरा जहां तक हम उसको ट्रेड को होल्ड कर रहे हैं वो हमारी एक पोजिशनल ट्रेड हो जाती है। इंट्राडे में हमें एक से डेढ़ परसेंट से ज्यादा की Stop Loss की जरूरत नहीं होती। लॉन्ग स्विंग ट्रेड की अगर हम बात कर रहे हैं, यानी कि तीन हफ्ते से लेकर ऑलमोस्ट छह महीने के आसपास तक हमें उसे होल्ड करने का टाइम होराइजन है, हमें उसको होल्ड करने का माइंडसेट है, तब जाके हम कहीं पे दस से बारह परसेंट का मैक्सिमम Stop Loss अपना डिफाइन कर सकते हैं। और वहीं पे शॉर्ट स्विंग ट्रेड अगर हम ले रहे हैं तो छह से आठ परसेंट का Stop Loss मैक्सिमम साइड पे इनफ हो जाता है, और पोजिशनल ट्रेड में पंद्रह से बीस परसेंट का। अब इसमें हम थोड़ा से एडजस्टमेंट कर सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इंट्राडे ट्रेड है हमारी, तो एक से डेढ़ परसेंट की जगह मैक्स टू मैक्स दो परसेंट अगर हमने दे दिया कभी-कभी तो कोई बात नहीं, उसमें कोई इशू नहीं है। या जैसे ऑप्शन trading की हम बात कर रहे हैं तो बीस की जगह कभी बाईस लग गया, पच्चीस लग गया तो कोई बात नहीं, पर कोशिश हमेशा ये करनी है कि इसके अंदर में ही हमारे Stop Loss रहें। जैसे इंट्राडे पिक कर रहे हैं तो कोशिश करनी है एक से डेढ़ परसेंट तो मैक्सिमम साइड पे है, अगर पॉइंट सेवन, पॉइंट सिक्स परसेंट पे ही हमारा काम हो रहा है तो वो बेस्ट ट्रेड हो जाती है हमारे लिए। सो सबसे टॉप रूल risk management का यही हो जाता है कि जब भी हम ट्रेड में एंट्री प्लान कर रहे हैं अपनी, तो एंटर करने से पहले हमारी एग्जिट डिफाइन रहनी चाहिए। एग्जिट डिफाइन में भी सबसे पहला केस हो जाता है लॉस में हमारी कहां पे हमें कट डाउन करना है वो हमारा डिफाइन रहना चाहिए। तो एक मैक्सिमम Stop Loss हमें सेट करके आना है पहले से कि नहीं यार एम टू एम मेरे को अगर इतना लॉस देखने को मिल रहा है, पी एंड एल में इतना लॉस देखने को मिल रहा है इतने परसेंट का, तब मेरे को वहां पे कहीं ना कहीं ट्रेड से एग्जिट हो जाना है। उसके बाद मुझे फर्दर और होप trading नहीं करनी है कि नहीं यार यहां से रिकवर हो जाएगा, रिकवर हो जाएगा। रिकवर भले ही कभी-कभी हो भी जाएगा जैसा मैंने आपसे कहा, पर मोस्टली आपकी वो आदत को खराब करेगा। दस में से एक दो बार कभी रिकवर कर भी जाएगा तो आठ बार जब आपको नुकसान देगा तो काफी बड़ा नुकसान आपको दे सकता है। तो कोशिश हमें यही करनी है कि वहां पे निकल जाना है। भले ही हो सकता है कभी-कभी निकलने के बाद आपको लगे कि आपके फेवर में मूव आना चालू हो गया, पर कोई बात नहीं, उससे आपको आगे का डिसिप्लिन इंटैक्ट रहेगा, वो डिसिप्लिन आपका आगे के ट्रेड्स में काम आएगा। तो पहला टॉप रूल यही हो जाता है कि एंटर करने से पहले एग्जिट हमें डिफाइन रखना है, उसमें भी सबसे पहले लॉस वाली एग्जिट को डिफाइन रखना है। प्रॉफिट में भले ही हम बैठे रह सकते हैं, प्रॉफिट डिफाइन ना भी करो तो भी चलेगा, पर लॉस को हमें एक डिफाइन करके आना है, तभी जाके हमें ट्रेड में एंटर करना है। अब risk management का सबसे क्रूशियल फर्स्ट पार्ट तो हमने समझ लिया Stop Loss के बारे में। सेकंड पार्ट आता है क्वांटिटी। क्वांटिटी हमें किस तरह से मैनेज करते हुए चलना है, ये भी एक risk management का सबसे क्रूशियल फैक्टर होता है। तो सबसे पहले तो अगर हमें कोई हाई प्रोबेबिलिटी वहां पे सेटअप मिल रहा है जहां पे हमारे सक्सेस के चांसेस ज्यादा हैं, हमें कॉन्फिडेंस ज्यादा है, तो वहां पे हम नॉर्मल क्वांटिटी के साथ काम कर सकते हैं या फिर थोड़ा बहुत क्वांटिटी को बढ़ाते हुए भी काम कर सकते हैं।
वहीं पे सपोज करते हैं कोई हमारा हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप नहीं बन रहा है, या फिर कोई ऐसे प्राइस रेंज के आसपास मार्केट घूम रहा है जहां पे साइडवेज चल रहा है मार्केट, या कोई बड़े मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिल रहे, कोई खास मोमेंटम नहीं मिल रहे, तो उस केस में जहां पे हमारे हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप नहीं है, हमें कॉन्फिडेंस नहीं है, वहां पे हमें नॉर्मल से या तो 50% क्वांटिटी और थोड़ा सा अगर कम कॉन्फिडेंस है, बिल्कुल ही एकदम लो कॉन्फिडेंस है, तो 25% क्वांटिटी के साथ हमें वहां पे काम करना चाहिए। जैसा कि डेली एनालिसिस वीडियो जो आता है दूसरे वाले चैनल पे, उसमें हम ये बात डिस्कस भी करते हैं कि कौन से प्राइस जोन ऐसे हैं जहां पे हमें लेस अग्रेसिव होकर काम करना है, कौन से दिन ऐसे हैं जहां पे हमें लेस अग्रेसिव होकर काम करना है। उस टाइम पे मैं आपसे कहता भी हूं कि 25-50% क्वांटिटी के साथ हम काम कर सकते हैं। ऐसे टाइम पे अगर हमने हमारी क्वांटिटी को मैनेज कर लिया तो हमारे सक्सेस के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। जहां पे मार्केट जनरली ट्रैपिंग चल रहा हो या फिर वो प्राइस रेंज ऐसा हो उसके आसपास ट्रैपिंग हमें देखने को मिल रही हो, उस टाइम पे क्वांटिटी को कम करना हमारे लिए सेफ हो जाता है, जिससे कि कोई हमारा Stop Loss हिट भी होता है तो भी हमें उतना ज्यादा कोई लॉस देखने को ना मिले। अब जैसा कि डेली एनालिसिस वीडियो में हम कभी-कभी ये डिस्कस करते हैं कि 25-50% क्वांटिटी हमें यूज करनी है, तो वहां पे काफी लोगों का एक क्वेश्चन आता है जिनके मोस्टली जो एक लॉट से काम करते हैं, जिनकी capital कम है, उनका ये कहना रहता है कि सर हमारा तो एक ही लॉट रहता है, हम उसमें क्वांटिटी कम कैसे करें। सो क्वांटिटी के रिलेटेड उन लोगों के लिए ये पॉइंट होने वाला है जिनकी capital कम रहती है, एक आध लॉट से ही जो ट्रेड करते हैं, कि हम क्वांटिटी कम करके काम नहीं कर सकते। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको सिर्फ और सिर्फ हाई प्रोबेबिलिटी जो डेज होते हैं जहां पे हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप बनता हुआ नजर आए, अच्छा मोमेंटम होता हुआ नजर आए, उसी दिन आपको सिर्फ ट्रेड प्लान करनी है। बाकी दिन आपको नॉर्मल बैठ के सिर्फ लर्न करना है, देखना है, मार्केट को वॉच करना है, या फिर कोई पेपर trading वगैरह हम कर सकते हैं। इसके पीछे का लॉजिक ध्यान से समझना, क्योंकि पहले ही हमारी capital जो है काफी कम हमें देखने को मिल रही है, जिसमें हम एक ही लॉट बाय कर पा रहे हैं या एक ही लॉट का हम वहां पे रिस्क बियर कर सकते हैं। उसमें भी अगर हम अननेसेसरी फालतू की ट्रेड लेंगे जहां पे हमारी प्रोबेबिलिटी कम है, तो हमें लॉस होता हुआ नजर आएगा ज्यादा, और थोड़ा बहुत भी लॉस होता है तो वो हमारा कॉन्फिडेंस भी वहां पे लो करता हुआ नजर आएगा। और लॉस और कॉन्फिडेंस को तो छोड़ो, अगर एक बार capital हमारा जाना चालू करी तो फिर वहां पे हम ट्रेड लेने के काबिल भी नहीं रह पाएंगे। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि अगर हमारा एक ही लॉट है तो ऐसे दिन को तो हमें क्लियरली अवॉइड कर देना है जहां पे बाकी लोग ही कम क्वांटिटी के साथ काम कर रहे हैं, यानी बाकी जो एक लॉट से ज्यादा में ट्रेड करते हैं वो ही कम क्वांटिटी में काम कर रहे हैं, तो मतलब कहीं ना कहीं प्राइस जो है ट्रैप एरिया में बना हुआ है। इस तरह से जैसा हमने पहले वाले पॉइंट में डिस्कस करा, प्रॉपर Stop Loss को फॉलो करते हुए एक मैक्सिमम लिमिट सेट रखते हुए सिर्फ सेकंड पॉइंट वाली जैसे हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड्स को हम पिक करते हैं तो हमारे धीरे धीरे capital बढ़ने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। फिर एक बार हमारे पास सफिशिएंट capital आ जाती है तब हम वहां पे रिस्क ले सकते हैं, उसमें हमारा कॉन्फिडेंस भी फिर हाई होता है। तो शुरुआत में जब हम वहां पे capital इकट्ठा कर रहे हैं अपनी, ऑलरेडी हमारी capital कम है, तो वहां पे सिर्फ हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड्स को ही हमें पिक करना है। उसमें भले ही हमारा Stop Loss हिट हो, कोई बात नहीं, पर अननेसेसरी दिन भर हमें बैठ के ट्रेड नहीं ढूंढना है या हर दिन हमें ट्रेड नहीं करनी है, क्योंकि हर दिन अगर हम ट्रेड करेंगे और हर दिन हम ये सोचें कि हमारे फेवर में बड़ा मोमेंटम आना चाहिए, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। लेट सपोज अगर हम ऑप्शन बाइंग करते हैं तो कुछ दिन वहां पे आएंगे ऑप्शन सेलर्स के, जहां पे मार्केट साइडवेज पड़ा रहेगा, कुछ दिन आएंगे जहां पे छोटे मोमेंटम हमें देखने को मिलेंगे। उन सबको माइंड में रखते हुए हमें चलना है। हर दिन हम सेम तरीके से वहां पे ट्रेड नहीं कर सकते। और इसी के साथ अगर फालतू के दिन पे हम लॉस कर लेंगे तो जब अच्छे दिन आएंगे तो हमारे वहां पे कॉन्फिडेंस नहीं रहता, या फिर कभी-कभी तो ट्रेड करने को capital ही नहीं रह पाता, तो उस दिन फिर हमें और ज्यादा रिग्रेट होता है और ज्यादा डिमोटिवेटेड फील होता है। अब आ जाते हैं risk management के थर्ड पार्ट पे, जो कि होता है रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो, जिसको शॉर्ट में आरआर कहा जाता है। ये हमें इसलिए डिसाइड करना है क्योंकि जैसा फर्स्ट पॉइंट में हमने देख लिया कि हमारा एक Stop Loss डिफाइन रहना चाहिए, मैक्सिमम साइड पे हमें कितना Stop Loss लेना है। उसके बाद सेकंड पॉइंट में हमने देखा कि क्वांटिटी हमें क्या डिफाइन रखनी है। ये दोनों हमें हेल्प करते हैं एक प्रॉपर लॉस को डिफाइन करने में। पर लॉस डिफाइन करने के बाद उसके अगेंस्ट में कितना प्रॉफिट हमें लेना है, क्योंकि फॉर एग्जाम्पल 10 पॉइंट्स का अगर हम सोच के आ रहे हैं कि हमें लॉस लेना है तो उसके अगेंस्ट में कितने पॉइंट्स का हम प्रॉफिट सोच के आ रहे हैं, वो चीज हमें डिफाइन करने में हेल्प करती है रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो। सबसे पहला तो ये बात को ध्यान रखना है कि one is to one risk reward अगर हम फॉलो करते हैं तो उसका मतलब ये हो जाता है कि 20 पॉइंट्स का अगर हम Stop Loss अपना सोच रहे हैं, मान के चल रहे हैं कि 20 पॉइंट हमारा लॉस हो सकता है, तो उसके अगेंस्ट में हम 20 पॉइंट का वहां पे टारगेट मिनिमम साइड पे लेके चलेंगे। जब भी हम टारगेट की बात कर रहे हैं, प्रॉफिट की बात कर रहे हैं, तो वहां पे मिनिमम साइड को हमें कंसिडर करना है। और फर्स्ट पॉइंट में जैसा हमने Stop Loss देखा तो लॉस को हमेशा मैक्सिमम साइड पे लेके चलना है। अब फॉर एग्जाम्पल सबसे पहला एग्जाम्पल है कि one is to one risk reward को अगर हम फॉलो करते हैं, यानी जितने पॉइंट्स का Stop Loss सोचते हैं उतने ही पॉइंट्स का हम टारगेट लेके निकलते हैं, तो इसमें एटलीस्ट हमें 10 में से 6 या 7 ट्रेड प्रॉफिट में चाहिए, तब जाके हम कहीं ना कहीं पे हल्का फुल्का ग्रीन में क्लोज होंगे या फिर न्यूट्रल साइड पे बने रहेंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर हम मान लेते हैं कि 10 में से 5 ट्रेड हमारी लॉस में गई तो भी हम वहां पे न्यूट्रल साइड पे रहेंगे, ऐसा नहीं है, क्योंकि लॉस के साथ साथ हमें वहां पे ब्रोकरेज और चार्जेस वगैरह भी पे करने पड़ते हैं। तो ये जो लॉस हमें देखने को मिल रहा है, अगर 5 ट्रेड हमारी प्रॉफिट में जाती है तब भी हमारा रिकवर नहीं हो पाएगा। तो एटलीस्ट 6 से 7 ट्रेड हमें प्रॉफिट में चाहिए 10 में से। यही रीजन है कि ये सबसे बेकार रिस्क रिवॉर्ड हो जाता है, जिसको मैं जनरली कभी भी सजेस्ट नहीं करता हूं कि आपको स्टार्टिंग में फॉलो करना चाहिए। बहुत ज्यादा आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा, बहुत ज्यादा आप मास्टर हो जाएंगे, तब जाके आप इस रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि 10 में से 7 ट्रेड प्रॉफिट में क्लोज करना ये एक बिगिनर के लिए, एक न्यू ट्रेडर के लिए उतना पॉसिबल नहीं हो पाता है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम one is to two risk reward वाले सेटअप को फॉलो करते हैं, जहां पे 20 पॉइंट्स का अगर हम Stop Loss सोचते हैं तो उसके अगेंस्ट में 40 पॉइंट्स या उससे ज्यादा का प्रॉफिट लेके निकलते हैं हमेशा। जैसा मैंने आपसे कहा, टारगेट हमेशा मिनिमम साइड पे रहेगा, उससे ज्यादा जितना मिल जाए अच्छा। लॉस हमेशा मैक्सिमम साइड पे रहेगा, उससे कम रहे उतना अच्छा। इस सेटअप को अगर हम फॉलो करते हैं तो 10 में से अगर 3 से 4 ट्रेड, 4 ट्रेड मान लेते हैं हम, अगर ग्रीन में क्लोज होती है तो आराम से हम हमारे पी एंड एल को ग्रीन में एंड कर सकते हैं।
यही सबसे बेस्ट रिस्क रिवॉर्ड सेटअप होता है जो हमें स्टार्टिंग में फॉलो करना चाहिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि एग्जांपल लेते हैं वन इस टू टू से ज्यादा का हम कुछ सोच रहे हैं, one is to three, four, five, six अगर हम सोच रहे हैं तो उतना एक beginner ट्रेडर के लिए होल्ड करना ट्रेड को, ट्रेड में बने रहना पॉसिबल नहीं हो पाता है स्टार्टिंग में। तो कोशिश हमें ये करनी है शुरुआत में कि one is to two risk reward को हम अचीव कर सकें। अच्छे से जब हम one is to two risk reward capture करना सीख जाएंगे तो आराम से दस में से अगर चार ट्रेड भी हमारी प्रॉफिट में एंड होती हैं तो हम वहां पे कहीं ना कहीं ग्रीन में ही बने रहेंगे। रिस्क रिवॉर्ड ही ऐसा होता है जो कि हमें प्रॉफिटेबल बनने में हेल्प करता है, क्योंकि Stop Loss तो हमें लेने ही पड़ेंगे, लॉस तो हमारे होंगे ही ट्रेड में, पर दस में से कितनी ट्रेड हमारी लॉस में जा रही है और जब हम प्रॉफिट ले रहे हैं तब हमें लॉस से ज्यादा प्रॉफिट लेना है। अब एक प्रॉपर risk management को फॉलो करने के लिए ये तीन पॉइंट्स हमारे लिए काफी होते हैं। सबसे पहले मैक्सिमम Stop Loss सेट करना, उसके बाद क्वांटिटी जिसको हम Position Sizing भी कह सकते हैं उसको एक सेट रखना, उसके बाद third point risk to reward, कितना हमें प्रॉफिट लेके निकलना है। ये तीनों पॉइंट्स के माध्यम से हम आराम से अपने प्रॉपर risk management को फॉलो कर सकते हैं और किसी चीज की हमें जरूरत नहीं है। पर फिर भी एक फोर्थ पॉइंट हमारे सामने आता है जिस जो हमारे को एडेड एडवांटेज देने में हेल्प करता है, जिसको कहते हैं Trailing Stop Loss. हर किसी को इसको फॉलो करना जरूरी नहीं है, आप में से मैक्सिमम लोगों को इसका मतलब पता होगा, पर किन किन को यूज करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, उस बारे में समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे यहां पे हमने one is to two risk reward setup ये लगा रखा है, यहां पे बीस पॉइंट्स का हमारा Stop Loss बन रहा था और चालीस पॉइंट्स के आसपास का हम टारगेट सोच रहे थे। अब सपोज करते हैं यहां पे प्राइस हमारे फेवर में मूव करना चालू करता है। हमेशा Trailing Stop Loss जब भी यूज करा जाता है जब हमारे फेवर में एक सिग्निफिकेंट मूव आ चुका हो। ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा चार्ट ऊपर निकला और हम वहां पे ट्रेल करना चालू कर दिए, ठीक ठाक मूव आ चुका हो। जैसे यहाँ पे one is to two risk reward हम फॉलो कर रहे हैं जहां पे फोर्टी पॉइंट्स का हमारा टारगेट है, तो एटलीस्ट ट्वेंटी पॉइंट्स, ट्वेंटी फाइव पॉइंट हमारे फेवर में चलने लग गया हो चार्ट, उसके बाद हमें ट्रेलिंग के बारे में सोचना है। सबसे पहले तो उस टाइप के लोग जिनकी capital बहुत ज्यादा कम है उन्हें इसे जरूर फॉलो करना चाहिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि लेट सपोज मेरा एग्जांपल ले लेते हैं, मेरी capital बहुत कम है, मेरे को capital वहां पे बढ़ानी है अपनी, अभी मेरी उतनी ज्यादा रिस्क टेकिंग कैपेसिटी नहीं है, तो ये हमें कहीं ना कहीं हेल्प करता है अपनी रिस्क को और थोड़ा सा मिनिमाइज करने के लिए। जैसे लेट सपोज यहाँ पे one is to two risk reward तो मैं सोच रहा हूं, पर मेरे फेवर में ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स का मूव आ गया, वन इस टू वन से ज्यादा मुझे मिलने लग गया इसी एग्जाम्पल के केस में, तो फिर वहां से जाके मैं पूरा अपना Stop Loss दूं, वो कहीं ना कहीं मेरे लिए एक समझदारी वाली बात नहीं है, क्योंकि मेरे को अपनी capital वहां पे बढ़ानी है। प्लस ऐसा करने से क्या होगा, मेरे को पहले प्रॉफिट देखने को मिला, उसके बाद मैं पूरा वहां पे रेड में गया, फिर जाके अपने Stop Loss तक का वेट करा, तो उसमें कहीं ना कहीं मेरी साइकोलॉजी वहां पे डिस्टर्ब होगी। तो उस टाइप के ट्रेडर को हमेशा ऐसा करना चाहिए कि जब एक सफिशिएंट अमाउंट का मूव मार्केट अपने फेवर में दे दे तो फिर वहां से लॉस नहीं लेना है, कॉस्ट के आसपास ट्रेल करना चालू कर देना है कि वापस से कॉस्ट के ऊपर हल्का फुल्का यहाँ पे वापस आने लगे प्राइस, तो हमें एग्जिट करके वहां पे निकल जाना है। फिर भले ही हमें अगर वापस से कोई अच्छा सेटअप मिलता है तो हम री एंटर कर सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये एक डिफेंसिव अप्रोच हो जाती है जहां पे हमें अपनी छोटी सी capital को बचाते हुए उसको धीरे धीरे ग्रो करना है। सेकंड, उस टाइप के ट्रेडर्स इसे फॉलो कर सकते हैं Trailing Stop Loss को, जिन्हें एक बड़ा टारगेट कैप्चर करना है, वन इस टू थ्री या उससे ज्यादा का वहां पर रिस्क रिवॉर्ड कैप्चर करना है। उस केस में किस तरह से हो सकती है ट्रेलिंग, ध्यान से समझना।
लेट सपोज इनिशियल जो टारगेट रहता है हर ट्रेडर का वन इस टू टू तो मिनिमम रहना ही चाहिए। वन इस टू टू मिल जाने के बाद भी हमें लगता है कि यार हमारे फेवर में और मोमेंटम आ रहा है, तो वहां पे प्रॉफिट में बैठे रहने में कोई भी इशू नहीं होता, प्रॉफिट में हम आराम से बैठे रह सकते हैं। ये मिल चुका है। इसके बाद हम one is to three, four, five, six के लिए सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं। तो वहां पे हमें ऐसा करना है कि वन इस टू वन जहां पे हमारा हिट हुआ था उसके आसपास अपने Stop Loss को ट्रेल करके छोड़ देना है। जैसे हमारे एग्जाम्पल के केस में हम 20 पॉइंट्स का Stop Loss सोच रहे थे और 40 पॉइंट्स का टारगेट सोच रहे थे। तो जब यहाँ पे हम टॉप पे पहुंच जाएं 40 पॉइंट्स के टारगेट पे, तो कहां पे हमें Stop Loss प्लेस करके छोड़ देना है, यहाँ पे 20 पॉइंट्स के आसपास या उसके थोड़ा सा नीचे। जिससे क्या होगा, जितने पॉइंट्स का एटलीस्ट हमने Stop Loss सोचा था उतने पॉइंट्स का तो हम टारगेट लेके वहां से निकलेंगे ही। और अगर हमारे फेवर में मूव आता जाता है तो हमें one is to three, four, five बड़ा टारगेट करने का वहां पे मौका मिल जाएगा। और अगर यहां से रिवर्स भी करता है तो भी हमारे कुछ ना कुछ हम प्रॉफिट में एग्जिट होंगे। या फिर दूसरा पर्सपेक्टिव हम इस तरह से समझ सकते हैं, यहाँ पे हमारी एंट्री थी, उसके बाद इस तरह से मूव करते करते हम यहाँ पे अभी चल रहे हैं। तो ये जो ऊपर का यहाँ पे प्राइस है इसका मैं रिस्क ले लूंगा, इसके आसपास अपना Trailing Stop Loss को यहाँ पे प्लेस कर दूंगा कि ये जो नीचे का प्राइस है इतना प्रॉफिट तो मेरे को चाहिए ही चाहिए। अगर मुझे वहां से टारगेट बड़ा करना है तो ये ऊपर के यहाँ पे प्रॉफिट का मैं रिस्क ले लूंगा। उसके बाद मैं छोड़ दूंगा वहां पे ट्रेड को, हो सकता है यहाँ से ट्रेड चल के और बड़ा टारगेट मुझे देखने को मिल जाए, बहुत अच्छी बात है। पर अगर ऐसा नहीं होता है, हल्का फुल्का ऊपर जाके अगर नीचे रिवर्स करता है तो सिर्फ ये ऊपर का प्रॉफिट मेरा ड्रॉ डाउन होगा, नीचे का प्रॉफिट मेरा सेफ बच जाएगा। अब देखते हैं कि किन लोगों को इसे फॉलो नहीं करना चाहिए। सबसे पहले तो उन लोगों को इसे फॉलो नहीं करना है जिनके इमोशंस उनके कंट्रोल में नहीं रहते। क्योंकि फॉर एग्जाम्पल जैसा हमने यहाँ पे डिस्कस करा कि चार्ट इस तरह से मूव करता करता आ रहा है, यहां तक पहुंच गया, तो नीचे के प्रॉफिट को हमने सेफ रख लिया, ऊपर के प्रॉफिट पे हम रिस्क ले रहे हैं। पर काफी लोग ऐसा करते हैं जब वापस से नीचे आएगा तो वो नीचे का प्रॉफिट भी अपना ड्रॉ डाउन करवा लेते हैं और बल्कि लॉस में ही चलता जाता है। वो सोचते हैं यहां से ऊपर आ जाएगा, यहां से ऊपर आ जाएगा। इस टाइप के लोगों को जिनके इमोशंस उनके कंट्रोल में नहीं है, सही टाइम पे वहां पे ट्रेड कट नहीं कर सकते, उनको ट्रेलिंग बिल्कुल भी फॉलो नहीं करना चाहिए। उन्हें सिंपली एक प्रॉपर अपना Stop Loss और एक प्रॉपर अपना टारगेट फॉलो करना चाहिए। Stop Loss आया कट डाउन कर दो, टारगेट आया कट डाउन कर दो। इस तरह से जब हम एक प्रॉपर Stop Loss और एक टारगेट को वहां पे फॉलो करेंगे तो धीरे धीरे अपने इमोशंस वहां पे डेवलप होना चालू हो जाते हैं। फिर बाद में हम ट्रेलिंग के बारे में सोच सकते हैं। अब इमोशंस में ही सेकंड पार्ट हम उसको समझ सकते हैं। लेट सपोज हमें यहाँ पे एक लाख रुपए का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, तो एक लाख के प्रॉफिट में से ऊपर के कुछ पार्ट का तो हमें रिस्क लेना ही पड़ेगा अगर हमें वहां पे ट्रेलिंग करना है तो। फिर उसके बाद हम ये सोचें कि यार मेरे को एक लाख का प्रॉफिट देखने को मिल रहा था, ये तो मेरा Trailing Stop Loss हिट हो गया और मैं साठ हजार रुपए लेके यहां से निकल रहा हूं, काश मैं एक लाख पे ही बुक कर देता। इस तरह का अगर हमारा माइंडसेट चलता है तो भी हमें ट्रेलिंग नहीं करनी है, एक टारगेट और एक Stop Loss वहां पे फॉलो करना है। क्योंकि Trailing Stop Loss उनके काम आता है जिन्हें वहां पे या तो अपना रिस्क एकदम मिनिमाइज करना है, capital कम है, या फिर टारगेट को अपने बड़े बड़े कैप्चर करना है। सो अब अगर हमें बड़ा टारगेट कैप्चर करना है तो वहां पे कुछ ना कुछ तो रिस्क पे, कुछ ना कुछ तो दाव पे लगाना ही पड़ेगा। तो जैसे एक लाख का हमें प्रॉफिट चल रहा है तो उसमें से चालीस हजार का अगर हम रिस्क लेते हैं तभी हम ऊपर का वहां पे जर्नी को एंजॉय कर पाएंगे। तो अगर हम ऐसा सोचे कि यार चालीस हजार मेरे यहाँ पे चले गए, इससे अच्छा मैं एक लाख पे ही बुक कर लेता, जिनके मन में रिग्रेट वाला इमोशन आता है उनको बिल्कुल भी ट्रेलिंग को फॉलो नहीं करना है। एक प्रॉपर सेट Stop Loss रखना है, एक प्रॉपर टारगेट रखना है। इस तरह से एक प्रॉपर अगर रूल बेस्ड trading हम करते हैं एक सेट टारगेट और Stop Loss के साथ, तो वहां पे हमारे इमोशंस उतने वहां पे फ्लक्चुएट नहीं होते हैं। Trailing Stop Loss का यही है कि उसके फायदे तो कई हैं, पर वहां पे इमोशंस आपके फ्लक्चुएट होते हुए नजर आएंगे। ड्यूरिंग द ट्रेड आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि क्या मेरे को यहाँ पे और होल्ड करना है, नहीं करना, क्या मेरा टारगेट होना चाहिए वापस से नया, और क्या मेरा नया Trailing Stop Loss होना चाहिए। तो जिन लोगों के इमोशंस कंट्रोल में नहीं है उन्हें आराम से Trailing Stop Loss को अवॉइड कर देना चाहिए। जो लाइव मार्केट में चलती ट्रेड में ये सब डिसाइड नहीं कर सकते, उनके लिए सबसे बेस्ट हो जाता है कि एक टारगेट और एक Stop Loss सोच लिया ट्रेड में एंटर होने से पहले। Stop Loss मैक्सिमम साइड पर रहेगा, उससे ज्यादा लिमिट अपनी एक्सीड नहीं करनी है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए उन्नीस बीस उतना चलता है। टारगेट हमेशा मिनिमम साइड पर रखना है, उससे जितना ज्यादा मिल जाए उतना अच्छा, पर एटलीस्ट उतने टारगेट तक के लिए तो वेट करना ही है। वेट करने से क्या होता है, हम अपनी प्रॉफिटेबल पोजीशन में जो हमारे लंबे रेस का घोड़ा है, जो भी स्टॉक है, जो भी ऑप्शन है, उसको हम आराम से राइड करते हुए वहां पे अपनी वहां पे साइकोलॉजी बिल्डअप कर सकते हैं, अपना डिसिप्लिन बिल्डअप कर सकते हैं, जिससे कि हमें अच्छी ट्रेड में वहां पे बने रहने की आदत बने। इसलिए टारगेट मिनिमम साइड पे रखना है कि इतना अचीव होने के बाद ही मैं वहां पे ट्रेड से एग्जिट करूंगा, क्योंकि हम काफी बार इसी वजह से लॉस में बने रहते हैं कि हमने टारगेट तो सोचा 40 पॉइंट का, पर 10-15 पॉइंट ऊपर जाके हल्का फुल्का जब अगर वो जर्क देना चालू करेगा, हम वहीं पे हम कट डाउन करके भाग जाएंगे। टारगेट तक के लिए वेट ही नहीं करेंगे, फिर भले ही बाद में वो हमें टारगेट दे दे। इस तरह से अगर हम हमेशा डरते रहेंगे, फियर का सामना नहीं कर पाएंगे, तो वहां पे कहीं ना कहीं पे हम प्रॉफिट अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाएंगे। ये होता है हमारा कंप्लीट risk management, जिसके रिलेटेड आप में से काफी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे, क्योंकि किसी भी टाइप की हम trading कर लें, 100% हमें risk management की जरूरत तो पड़ने ही वाली है। इससे ना सिर्फ हमारा रिस्क मैनेज होता है, यानी कि लॉस हमारा कम होता है, बल्कि प्रॉफिट में भी हम अपने आप को होल्ड करना सीख जाते हैं। और भी इसके अलावा काफी सारे इमोशंस हमारे कंट्रोल में आ जाते हैं जो हमने वीडियो में डिस्कस करे। अगर हम हमेशा risk management के साथ trading करते हैं तो हम हमेशा एक सेफर साइड पे बने रहेंगे, जहां पे कोई बड़ा लॉस हमें देखने को नहीं मिलेगा और मार्केट से भी हम बाहर होते हुए नजर नहीं आएंगे। अच्छा लगा हो आपको वीडियो तो लाइक एंड कमेंट करके अप्रिशिएट कर सकते हैं। कुछ आपका फीडबैक हो, आपकी क्वेरी हो तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.